इंग्लिस मेंने कैसे कहें? जैसे प्यार की कोई उम्र नहीं होती, पड़ाई करने की कोई उम्र नहीं होती, खेलने की कोई उम्र नहीं होती, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, and more. गाईज इस तरह के sentences को English में कैसे frame करते हैं आज किस वीडियो में जानेंगे वीडियो काफ़ी interesting होने वाली है So end तक watch करिएगा चलिए गाईज बिना दरी के वीडियो को सुरू करते हैं Let's begin चलिए सबसे पहले rules सीखते हैं सबसे पहले हम लिखेंगे There is no is bar for plus verb के first form के साथ ing और noun plus other क्या लिखेंगे There is no is bar for plus verb के first form के साथ ing और noun plus other प्यार की कोई उम्र नहीं होती There is no is bar for love There is no is bar for love चलिए गाईज कुछ और example देखते हैं और उनके तुरू हम अच्छे से समझते हैं Next example है खेलने की कोई उम्र नहीं होती There is no is bar for playing There is no is bar for playing पढ़ाई करने की कोई उम्र नहीं होती इसे में इंग्लिस में कहेंगे There is no is bar for studying There is no is bar for studying पढ़ाई करने की कोई उम्र नहीं होती Next example है सीखने की कोई उम्र नहीं होती There is no is bar for learning There is no is bar for learning अंग्रेजी सेखने की कोई उम्र नहीं होती There is no is bar for learning English There is no is bar for learning English गाने की कोई उम्र नहीं होती there is no is for singing sorry guys there is no is bar for singing there is no is bar for singing guys एक sentence आपकी practice के लिए महनत करने की कोई उम्र नहीं होती write your answer in comment box guys वीडियो कैसे लेगी वीडियो अच्छे लेगी तो लाइक करें चैनल पढ़ना है तो सब्सक्राइब करें मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए पाई thanks for watching keep learning, keep growing, keep smiling मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए पाई चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेए वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ सेर जरूर करिएगा मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए पाई पाई